दोस्तों आप सभी को याद होगा कि जिस दिन महेंद्र सिंह धोनी ने इंटरनेशनल cricket से संन्यास का फैसला लिया, उसी दिन सुरेश रैना ने भी दोस्तों इंटरनेशनल cricket से संन्यास का फैसला ले लिया। आखिर क्या रीज़न है दोस्तों जो महेंद्र सिंह धोनी को इतनी तरजीह देते हैं सुरेश रैना? आपको बताते हैं इसके पीछे की एक मज़ेदार स्टोरी। भारतीय cricket टीम के पूर्व कप्तान महेंद्र सिंह धोनी की एक अलग और बहुत खास पहचान रही। धोनी ने भारतीय cricket टीम को बहुत कुछ भी दिया, जिसमें उन्होंने अपनी बल्लेबाजी, विकेट कीपिंग से लेकर कप्तान के तौर पर जो योगदान दिया वो कभी भुलाया नहीं जा सकता। ऐसे में धोनी ने भारतीय टीम के कई खिलाड़ियों के साथ खेला है, वो कई खिलाड़ियों के साथ तो बहुत ही पक्के मित्र या जैसे कह सकते हैं परम मित्र बन चुके हैं। इनमें सबसे बड़ा नाम भारत के पूर्व बल्लेबाज सुरेश रैना का माना जाता है, जो बहुत बेहतरीन फील्डर भी हैं। भारत के पूर्व कप्तान धोनी की वैसे तो कोई खिलाड़ियों के साथ बहुत ही खास बॉन्डिंग रही, लेकिन इनमें सबसे खास है सुरेश रैना के साथ। सुरेश रैना और महेंद्र सिंह धोनी का रिश्ता मानो दो पूर्व जन्म के दोस्त की तरह रहा। भारत के लिए धोनी ने जब डेब्यू किया उसके करीब आठ महीने के बाद सुरेश रैना को भी डेब्यू का मौका मिला। इसके बाद से दोनों ही बल्लेबाजों के बीच खूब जमी। दोनों ने मिलकर भारत को कई मैच भी जिताए, तो उसके बाद दोनों धोन दोनों का ये रिश्ता I P L में जुड़ा और जहां सालों तक चला आ रहा है। सुरेश रैना और महेंद्र सिंह धोनी ने एक ही दिन अपने करियर को थामने का फैसला किया। दोनों ने पिछले साल पंद्रह अगस्त के लिए इंटरनेशनल cricket से अलविदा कह दिया था। अब ऐसे में सुरेश रैना ने धोनी के साथ यारानों को याद करते हुए एक बहुत बड़ी बात शेयर कर दी। सुरेश रैना ने न्यूज़ चौबीस चैनल के साथ खास बातचीत की। इसमें उन्होंने बताया कि कैसे उन्होंने साल दो हज़ार सात विश्व कप में घुटने की चोट के कारण बाहर रहना पड़ा था। अब दोस्तों बात जब विश्व कप की हो और ऐसे में आपको इंजरी हो तो आपको बहुत दिक्कत होती है, लेकिन तब भी दोस्तों धोनी उनसे लगातार उनके कांटेक्ट में थे, जिसमें रैना ने इतना तक कहा कि हर दो दिन में मुझे धोनी का फ़ोन आता था और मेरी चोट के बारे में हालचाल पूछते थे। उन्होंने पूछा कि जब मैं दो हज़ार सात में था तो चोटिल हुआ था, तो उन्होंने मुझे केवल इतना कहा था कि आप सर्जरी के लिए बहुत छोटे हो, केवल अपना समय लो। वो तब कप्तान भी नहीं थे, लेकिन वो मुझे बता बातें बता रहे थे। घुटने की चोट के कारण मैं डेढ़ साल तक नहीं खेला और हर दूसरे दिन वो मेरी जांच करते थे, मुझसे पूछ रहे थे कि डॉक्टरों ने क्या कहा और समाधान क्या है। अब एक खिलाड़ी टीम के साथ ही भाई के रूप में वो हमेशा मुझे जानने के लिए बेहद एक्साइटेड थे। ऐसे में दोस्तों इसलिए उन्होंने मुझे वास्तव में काफ़ी मोटिवेट किया कि मैं जल्द ही भारत का प्रतिनिधित्व करूंगा। मुझे लगा कि मुझे अपने खेल, अपने घुटने पर कड़ी मेहनत करने की ज़रूरत है। मुझे नहीं पता था कि मैं फिर कभी भारत के लिए खेल पाऊंगा या नहीं, लेकिन महेंद्र सिंह धोनी ने तब कप्तान ना होने के बावजूद भी जिस प्रकार से मेरे ख्याल रखा, मेरा मोटिवेट किया, मैं उनका हमेशा शुक्रगुजार रहूँगा। अब दोस्तों ये भी सवाल है कि क्या जिस दिन धोनी चेन्नई सुपर किंग्स से खेलना बंद कर देंगे, संन्यास ले लेंगे I P L से, क्या उस दिन सुरेश रैना नहीं यानी कि चिन्ना थाला भी खेलना बंद कर देंगे? क्या आप भी चाहते हैं ऐसा दोस्तों? वैसे इन दोनों की दोस्ती बहुत ही गजब की दोस्तों, ऐसे दोस्त बहुत ही कम देखने को मिलते हैं। अब आप देख लीजिए कि दोस्तों जब से चेन्नई सुपर किंग्स का हिस्सा महेंद्र सिंह धोनी है, तब से ही चेन्नई सुपर किंग्स का हिस्सा सुरेश रैना भी इनके साथ ही हैं। Next9Sports की रिपोर्ट।